Welcome back. पिछले वीडियो में मैंने आपसे बात की थी कि देश के अंदर कोयले का संकट है। काफ़ी लोगों ने कोयले के संकट को नकारने का प्रयास किया है, लेकिन सबसे बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि देश को कोयले के संकट की जानकारी पीआईबी, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के जरिए मिली, भारत की आधिकारिक जो घोषणा का प्रोसीजर है उसके जरिए मिली। अब अगर आप लोगों ने यूपीएससी एग्जाम के बारे में सुना है, कभी सोचा है, कभी लिखने का सोचा है, तो आप लोगों को आपके सीनियर्स ने, जूनियर्स ने, साथ पढ़ने वालों ने ये ज़रूर बोला होगा कि सब पढ़ो, इसके साथ साथ आपको पीआईबी के नोटिफिकेशन ज़रूर पढ़ने हैं। 2019 से पहले का पीआईबी अलग हुआ करता था, प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो, काफ़ी चीज़ें आपको मिल जाती थी, आपको जस्ट चूज़ करना पड़ता था पीआईबी के कौन से प्लेटफॉर्म, पीआईबी दिल्ली पे जाना है, पीआईबी चेन्नई पे जाना है, पीआईबी कलकत्ता पे जाना है। वो लैंग्वेज के हिसाब से बताते थे, जैसे कलकत्ता वाला बंगाली में आता था, चेन्नई वाला तमिल में आता था, बट बेसिकली खबरें सेम रहती थी। अब का पीआईबी का होम पेज पूरी तरह बदल गया। मैं होम पेज पे जाकर नहीं बताऊंगा, मतलब फोटो नहीं दिखाऊंगा, वरना आप समझ जाएंगे कि सर्टिफिकेट वाली फोटो होम पेज पर भी आजकल चल रही है। खैर, सौ बात की एक बात, अगर कोयले की समस्या नहीं है तो सरकार ने आधिकारिक घोषणा क्यों की कि देश के अंदर कोयले की समस्या है? और अगर कोयले की समस्या है तो सरकार मना क्यों कर रही है कि देश के अंदर कोयले की समस्या नहीं है? और अगर कोयले की समस्या नहीं है तो साथ में ये क्यों बताया जा रहा है, सॉफ्ट सिग्नल क्यों दिए जा रहे हैं कि कोयले की समस्या सुलझाने के लिए सरकार हर संभव प्रयास कर रही है और हम प्राइवेट प्लेयर से महंगी दर पर बिजली खरीद कर आपकी ज़रूरत पूरी कर रहे हैं। फिर से वही बात, नई कंपनी, एक नया वर्टिकल सेगमेंट, पूरा हॉल लॉट एक नया एक्सप्लोर करने के लिए मार्केट, तरीका वही तरीका, एग्जिस्टिंग प्लेयर्स को बदनाम कर दो, एग्जिस्टिंग प्लेयर्स को इतना वीक कर दो कि वो सस्टेन ही ना कर पाए अच्छी सर्विसेज, और उसके बाद हम कह दो कि आपको मजबूरी है भैया, आप चूज़ कर लो प्राइवेट प्लेयर्स को। अगर आपने हर्षद मेहता की सीरीज़ देखी है द स्कैम, तो उसके अंदर बिग बुल के लिए कहा है मुंद्रा जी कि जब किसी का काम ना ख़राब कर पाओ तो उसका नाम ख़राब कर दो। ठीक यही हुआ बीएसएनएल में, ठीक यही हुआ बैंक्स के अंदर, ठीक यही हुआ एयर इंडिया में भी, और अब यही होने जा रहा है बिजली की कंपनियों पे। मेरे को प्रॉब्लम्स हैं बिजली, देखो लेट्स बी ऑनेस्ट, अगर मैं इस वीडियो में सिर्फ ये कहूँ कि बिजली कंपनियों ने गलतियाँ नहीं की तो बिल्कुल एक अनफेयर होगा। इस वीडियो में मे, मे, मेरी जिम्मेदारी है कि मैं आप तक दोनों बात करूँ। मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि बिजली कंपनियों, बिजली के जो कंपनियां हैं उनके लोकल कर्मचारियों ने बहुत करप्शन किया, बहुत करप्शन किया, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन करप्शन पकड़ने का, करप्शन देखने का एक मैकेनिज्म होता है। अगर आप उस मैकेनिज्म को दैनिक भास्कर पर छापा मारने के लिए यूज़ कर रहे हो तो नेचुरली आप बिजली विभाग का करप्शन नहीं पकड़ पाओगे। और कंपनी को बंद करना करप्शन खत्म करना नहीं होता है। मैंने पहले भी कहा था, मैं फिर कह रहा हूं, जिस चीज़ को सरकारी विभाग में आप लोग करप्शन कहते हो, रिश्वत कहते हो, ब्राइबरी कहते हो ना, चीज़ सेम चीज़ प्राइवेट में जाके लॉबी बन जाती है, उसको इंसेंटिव कह देते हैं या बोनस के नाम पर चीज़ कर दी जाएगी, लीगल कर दिया जाएगा। तो ये मत सोचना कि privatization के बाद करप्शन खत्म हो जाएगा। लेकिन मैं फिर भी आपको एक बात कहता हूँ, बिजली कंपनियों ने खंभे लगाने के लिए जो इंजीनियर हैं, जे एन, एन, एक्स एन, जो भी हैं, लाइनमैन हैं, इन्होंने थोड़ा थोड़ा पैसा गरीब आदमियों से लिया है। एक, एक नेगेटिव इमेज इन लोगों ने बनाई है।
अब यहाँ से आती है मेन बात। 31 अगस्त की खबर ये कहती है कि जब सरकार को पता चल गई थी कि कोयले का संकट आने वाला है तो उन्होंने दो बड़ी कंपनियों को अनुमति दे दी कि गुजरात में कोल बेस्ड प्लांट से सरकार को बिजली बेचे। इकतीस अगस्त की खबर है, मैं फोटो लगा रहा हूँ, साथ में देखिए। और ये प्राइवेट कंपनियों के नाम आप देख लीजिए कौन से हैं, टाटा और अडानी। इस देश के अंदर टाटा और अडानी के पावर प्लांट्स हैं कोयले के बेस्ड, और वो बिजली बेच नहीं रहे हैं। ऐसा कैसे हो सकता है? तो कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना कि भाई सबका धंधा पानी चलता रहे। ये बात तो बिल्कुल परे है ना कि भाई अडानी और टाटा का पावर प्लांट एकदम आइडल पड़ा रहा है। आप शब्दों पे गौर करो, शब्द इन्होंने लिखा है कि जो पावर प्लांट आइडल पड़े हैं उनकी एक्स्ट्रा जनरेशन को बेच सकता है सरकार को। पहली बात, बिजली की समस्या ये है, आप लोगों को लगता होगा कि भारत सरकार आज तक इतने सालों में बिजली की समस्या क्यों नहीं सॉल्व कर पाई। बिजली के साथ समस्या ये है कि अगर आपने पावर जनरेशन का एक प्लांट लगाया है तो उसके साथ साथ आपको डिलीवरी का भी एक ट्रांसमिशन का भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ता है। आपने बिजली बना दी, ठीक है, लेकिन बिजली बनने के साथ साथ सेम टाइम पे रियल टाइम में कंज्यूम होनी चाहिए। अगर वो कंज्यूम नहीं हुई तो फिर वोल्टेज हाई और लो के ड्रामे होंगे, बिजली की कटौती होगी, बिजली की कमी हो जाएगी। वो उनको दो घंटे इस एरिया में काट के, दो घंटे उस एरिया में काट के, चार घंटे उस एरिया में काट के, छः घंटे खेतों को देनी, इस तरह से अरेंज करना पड़ता है इन लोगों को। रात रात भर वो उनका कंट्रोल पैनल चलता है। अब अगर भारत सरकार अचानक से प्राइवेट प्लेयर्स से महंगी दर पर बिजली खरीद कर आपकी और मेरी जरूरत पूरी कर रही है, तो सोच के देखो क्या ये प्राइवेट प्लेयर्स रेडी थे कि हम यही बिजली सरकार को बेचेंगे महंगी दर पर? क्योंकि अगर जनरेशन हो रहा है तो कंज्यूम होगा, और अगर कंजप्शन के लिए रेडी किया जा रहा है तो जनरेशन पहले से रेडी है, उनके पास कोयला है, उन्होंने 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 अरेंज कर रखा था कोयला। अब इसके पीछे पर्दे के पीछे क्या खेला वो मुझे नहीं पता, मैं किसी को ब्लेम नहीं करता, हो सकता है it's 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 a mere coincidence. But सौ बात की एक बात यह है कि तरीका वही है, आप जब किसी का काम ना खराब कर पाओ, नाम खराब कर दो। और बिजली की कंपनी बेचने के बारे में अगर मुझसे कोई पूछे कि क्या ये बिक पाएंगे नहीं बिक पाएंगे, देखो बैंक बेचना अलग होता है, एयर इंडिया बेचना अलग होता है, बिजली बेचना अलग होता है। बिजली बेचने में यह है कि आपको हजारों लाखों करोड़ों उपभोक्ता एक शहर में राज्य में मिले हुए हैं, आपको टेक ओवर करना है, पावर प्लांट जनरेशन सब कुछ सेट है, पूरी स्टीम लाइन सप्लाई लाइन सब कुछ सेट है, कोयला यहाँ से आएगा, ये शिफ्ट पे इतना जनरेशन होता है, इतने मेगावाट की कैपेसिटी, इतना मेगावाट यहाँ से आ रहा है, इतना मेगावाट यहाँ से आ रहा है। पूरे शहर में आपको कुछ नहीं करना, बस आपको हैंड ओवर लेना है उस प्रोजेक्ट का, उस शहर की बिजली कंपनी व्यवस्था का। और अगर आप उसे पाँच रुपये पे बेचते हैं और अगर आप उसको पाँच रुपये दस पैसे भी कर देंगे पर यूनिट, तो भी नई कंपनी हजारों करोड़ के फायदे में होगी। तो कहने का मतलब बैंक और बिजली बेचना बिल्कुल अलग अलग कंसेप्ट है। बैंक नुकसान में चल रहे हैं, बैंक के साथ जब परेशानी चलती है, बेजल नॉर्म्स मेंटेन करना, कस्टमर्स को मेंटेन रखना, रूरल एरियाज में सर्विस देना, जबकि बिजली कंपनी के साथ ऐसा नहीं है। प्लस बिजली कंपनी के साथ एक समस्या और है कि जब आप बाइक खरीदने जाएंगे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, हीरो की खरीद लो, टीवीएस की खरीद लो। लेकिन बिजली कंपनी एक ही होती है आपके राज्य में, आपके शहर में, आपके कॉलोनी में, आपके मोहल्ले में, आपकी गली में। तो सौ बात की एक बात यह है, कोई कुछ भी कहे, तरीका बिजली कंपनियों को बेचने का स्टार्ट हो चुका है। अब करना क्या है वो मुझे नहीं पता, but I am just discussing, ये सही तरीका नहीं है। अगर किसी को प्रॉब्लम है, किसी को फाइट है, अगर राष्ट्रहित में फैसला है तो आप फ्रंट पे आके लो, आप कहो कि हाँ ये राष्ट्रहित में है, 370 एक्सेप्ट कर लिया देश ने, पेंशन एक्सेप्ट कर लिया देश ने, ये भी कर लेंगे, क्या प्रॉब्लम है हमें इससे, क्या प्रॉब्लम है यार कि देश के हित में जो फैसला होगा। लेकिन ये क्या है कि पर्दे के पीछे छुप के वार करो, एक प्रॉक्सी वार चल रहा है यार, India के सिटीजन्स के अगेंस्ट एक प्रॉक्सी वार चल रहा है, तो ये मत करो और कम से कम फ्रंट पे आके वॉर करो, फ्रंट पे आके कहो कि हमारा इंटेंशन ये है और ये कारण है। अगर कारण नहीं है, रैशनल नहीं है, तो सौ बात की एक बात है, आप पे क्रोनी कैपिटलिज्म को हेल्प करने के इल्ज़ाम लगेंगे और एक समय के बाद वो इल्ज़ाम नहीं है, ये पता चल जाता है कि वो आपकी इच्छा थी, वो आपका मोटो था और वही आपका इंटेंशन और एम है। जय हिंद।